हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो आज सुबह सुबह आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे थे, क्या फील कर रहे थे, उनके इमोशंस क्या थे, फीलिंग्स क्या थी, वो चीज़ें हम आज की अपनी इस रीडिंग में देखने वाले हैं। ठीक है, तो आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा। और ये जो रीडिंग करने जा रही हूँ ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव होगी, timeless रीडिंग होगी। ठीक है, तो आप लोग फोकस इस रीडिंग के ऊपर फुल कीजिएगा। ओके, तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। प्लीज़ मुझे गाइड करें यूनिवर्स, प्लीज़ मुझे गाइड करें। ओके, मुझे गाइड करें यूनिवर्स। ओके, ओके, गाइड करें universe. Okay, okay, just a minute, इतने सारे कार्ड्स। नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड है, हायरोफेंट एंड है मेरे पास एस ऑफ कप्स का कार्ड, स्टार की एनर्जी है। Okay, ten of swords, bottom of the deck page of swords, death का कार्ड, मून का कार्ड। ओके, सो ये बॉटम ऑफ द डेक से कार्ड निकले हैं। ओके, आज सुबह सुबह ये पर्सन क्या सोच रहे थे, तो सबसे पहले बॉटम ऑफ द डेक की ही बात कर लेते हैं, जो कि मुझे बता रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच यहाँ पे ऑनलाइन सोशल मीडिया के बीच में काफ़ी ज़्यादा बातें होती होंगी। सोशल मीडिया के थ्रू ही आप दोनों की हो सकता है कि बातचीत स्टार्ट हुई होगी, और वो भी शादी के पर्पज़ से। कुछ लोगों की अरेंज मैरिज के पर्पज़ से बातें स्टार्ट हुई होंगी, या किसी डेटिंग ऐप के थ्रू आप दोनों आ, बातें करते थे। ठीक है, सो, कुछ लोग फैमिली फ्रेंड्स भी हैं, ऐसा मुझे फील हो रहा है। सो, यहाँ ऐसा दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके जो पार्टनर है ना, देखिए आज सुबह सुबह मैं देखूँ तो ये पर्सन कहीं ना कहीं बहुत परेशान रहे हैं, बहुत परेशानी वाली चीज़ें नज़र आ रही हैं। मुझे ऐसा दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर का मन बहुत सुबह सुबह तकलीफ़ में था, बहुत मन में गहरी भावनाएं छुपी हुई थी। ऐसा लगता है जैसे ये पर्सन सब कुछ हार गए हैं, थक गए हैं, करते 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 बहुत सारी चीज़ों का सामना करते करते ये पर्सन थक गए हैं। अब इनको डर लगने लगा है आपसे दूर जाने का, आपसे एकदम अलग होने का। ये पर्सन के अंदर डर मुझे नज़र आ रहा है। ये पर्सन बहुत डर रहे हैं कि ये पर्सन क्या करे क्या ना करे, क्योंकि इनके मन में, इनके दिल में काफ़ी कन्फ्यूज़न बन रही है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन ये पर्सन का चेहरा देख रहे हो उतरा उतरा, फिर भी है ना, ये जो भी है चीज़ें हैं, जो भी है लाइफ में वो कर रहे हैं। कहीं ना कहीं ये पर्सन बहुत परेशान है, बहुत परेशान। कल आ, से ही मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन परेशान है और सुबह भी एकदम से उदास सा चेहरा, परेशानी, टेंशन, स्ट्रेस लेते हुए दिख रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे कि आपके पार्टनर ना गॉड के सामने माफ़ी भी मांग रहे हैं, यानी कि कहें तो एक चैप्टर है ना इनकी लाइफ में जो चल रहा था, चल रहा है, उसको लेकर के काफ़ी तकलीफ़ में दिख रहे हैं मुझे ये पर्सन। मुझे ऐसा दिख रहा है कि इस पर्सन ने ऐसा सोचा नहीं था कि इनकी लाइफ में ये सारी चीज़ें होंगी या ऐसा कुछ होगा, ठीक। लेकिन फिर भी ना चाहते हुए भी कहते हैं ना कि चीज़ें होने लगती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं जो कि ना चाहते हुए भी होती हैं। सो यस, आपके पार्टनर और आपके बीच में चीज़ें कुछ इसी तरीके से हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना, देखिए यहाँ पे तकलीफ़, पेन क्लियरली नज़र आ रहा है आपके पार्टनर के मन का। आपके मन, आपके पार्टनर के मन में एक दुविधा दिख रही है मुझे, और मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना अपनी मदर से ज़्यादा कनेक्टेड फील करते हैं, ठीक है। मम्मा बॉय या मम्मा गर्ल हो सकती हैं, जो भी है। यहाँ पे दिखता है कि इस रिलेशनशिप में जो भी चल रहा है ना, ये इनसिक्योरिटी है, डाउट है, एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट नहीं है, दोनों एक दूसरे के ऊपर नज़र रखते हैं सोशल मीडिया के ही थ्रू, किससे बातें हो रही हैं, क्या बातें हो रही हैं, किस प्रकार की बातें हो रही हैं। एकदम से दिख रहा है कि कन्फ्यूज़न है और इनसिक्योरिटी है। लगता है जैसे कि नहीं हो पाएगा कुछ भी या नहीं हो सकता है कुछ भी। लाइफ में बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि डिस्टरबेंस बनाने वाली होती हैं, है ना। तो यहाँ पे दिख रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स दिख रही हैं, काफ़ी इश्यूज़ दिख रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ दिख रहे हैं।
नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स एकदम से दिख रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो कहते हैं ना कि पेन, वो पेन मुझे यहाँ पे इस पर्सन की एनर्जी से दिख रहा है। मुझे दिखता है कि आपके पार्टनर बहुत पेन में हैं, बहुत ज़्यादा। और आज सुबह सुबह तो मैं देख पा रही हूँ जैसे कि ये पर्सन का रोने रोने वाला चेहरा मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि रोने रोने वाला चेहरा जो है ना यहाँ पे दिख रहा है। और यहाँ पे एकदम से जैसे आपके पार्टनर आपको लेकर के जिस तरीके की फीलिंग्स या जिस तरीके के इमोशंस रख रहे हैं ना, वो काफ़ी अलग है, काफ़ी ज़्यादा अलग है। मैं देख पा रही हूँ यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जो अंदर से जो दुख होता है ना, वो बाहर निकलता हुआ दिख रहा है आपके पार्टनर का। कल रात से ये पर्सन सोए नहीं हैं, आपको बता दूँ कल रात में भी ये पर्सन रोए थे और अक्सर रातों में ये पर्सन रोया करते हैं, क्योंकि जो भी चीज़ें हुई हैं आप दोनों के बीच में, लड़ाई हुई, झगड़े हुए या जो भी कुछ चीज़ें हुई है ना, अक्सर होता यही है कि आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े होने लगते हैं, है ना। सो वो चीज़ें मुझे काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रही हैं। ऐसा लगता है जैसे आप दोनों के बीच में बहुत बातें आगे बढ़ जानी चाहिए थी, लेकिन वो बातें आगे ही नहीं बढ़ पा रही हैं, वो चीज़ें आगे ही नहीं बढ़ पा रही हैं। मुझे दिख रहा है आप दोनों के बीच में जो प्रॉब्लम्स हैं ना, ये बढ़ी हैं, बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं। आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं या जो भी हैं, यहाँ पे कहीं ना कहीं वो मिसअंडरस्टैंडिंग जो है ना बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है आपके पार्टनर की लाइफ में। आपके पार्टनर की लाइफ एकदम से जैसे जहन्नुम हो गई है, ऐसा दिख रहा है। आपके पार्टनर फील कर रहे हैं कि क्या करूं मैं, क्या करूं, किससे गाइडेंस लूँ, किससे पूछूं, किससे जो है आगे इस रिलेशनशिप में क्या होगा, आगे जाएगा भी कि नहीं जाएगा, ये पर्सन किससे पूछे, ये पर्सन की फीलिंग्स ऐसी हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है ये पर्सन किसी एस्ट्रोलॉजर के पास भी जा रहे हैं जो कि इनको गाइड कर रहा है, जो कि इनको बता रहा है कि आप ऐसा करो वैसा करो, कुछ रेमेडी रिकमेंड हो रही है इनको। आपके पार्टनर का मन बहुत परेशान है, बहुत परेशान। जैसे कि ये पर्सन जो है ना एकदम अंदर ही अंदर अंदर ही अंदर घुटन सी महसूस कर रहे हैं और ये घुटन जो है ना इनकी कम नहीं हो रही है। यस, ये पर्सन को जो है सजेशन भी दिया जा रहा है कि आप ये पहनो, वो पहनो, ये करो, वो करो, है ना, तो जिससे जो है ना आपका रिलेशनशिप सही होगा, जिससे आपका रिलेशनशिप अच्छा होगा, जिससे आप काफ़ी ज़्यादा ग्रो करोगे अपनी लाइफ में, ठीक है। मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोगों का दिख रहा है कि यस, लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो है ना एक होती है ना जो कि एडजस्ट की जाती हैं, ठीक है, तो वो थोड़ी सी एडजस्टमेंट मुझे नज़र आ रही है। किसी किसी ने यहाँ पे टोपाज, ब्लू टोपाज या सेलेसाइट का ब्रेसलेट पहना हुआ है, ठीक, ऐसा मुझे फील हो रहा है, ऐसा दिख रहा है मुझे। और डीप येलो कलर का जो है ना किसी किसी ने यहाँ पे कुछ वियर किया हुआ है, डीप येलो, डीप येलो, ठीक है, तो ये चीज़ें दिख रही हैं मुझे।
देखिए यहाँ का जो कार्ड है क्लियर बता रहा है कि आपके पार्टनर के अंदर बहुत ज़्यादा ज़्यादा बदलाव आता हुआ दिख रहा है। ये पर्सन को रियलाइजेशन, सेल्फ रियलाइजेशन है और इसी के बाद से ये पर्सन की आंखें खुली हैं, जहाँ पे ये पर्सन एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। आपके रिलेशनशिप में जितना कुछ हुआ है, आपके पार्टनर ने पेन दिया है और अब जो है ये पर्सन खुद पेन झेल रहे हैं। ये पर्सन के अंदर मुझे वो पेन, वो एक बहुत बड़ा पेन मुझे नज़र आ रहा है, बहुत दिल से होता हुआ पेन दिख रहा है मुझे। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर को न्यू बिगनिंग करनी है, आपके साथ करनी है और बहुत प्यार से, बहुत इमोशनल कनेक्शन के साथ आपके पार्टनर को आगे बढ़ना है। मुझे ये फील होता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे the star की एनर्जी है। सो यस, the star की एनर्जी काफ़ी क्लियर है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो है ना स्टार की एनर्जी आते हुए दिख रही है, जो कि है कि यस जो एक होप है, है ना, होप को ज़िंदा रखा है आपके पार्टनर ने, होप खोया नहीं है। यहाँ पे दिख रहा है कि ईश्वर चाहते हैं, इनको गाइडेंस मिल रही है कि तुम शुरुआत करो, तुम शुरुआत करो, तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारा साथ देंगे, है ना। तो ईश्वर भी जो है ना इनका साथ देते हुए दिख रहे हैं। ईश्वर इनके सामने जो है एक प्रपोज़ल रखते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे दिखता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में the star की एनर्जी है। सो यस, एक बहुत ही ब्राइट सा फ्यूचर जो है ना मुझे नज़र आ रहा है, बहुत ही ब्राइट सी एनर्जी फील हो रही है मुझे। The star की एनर्जी है। The star का कार्ड एकदम से काफ़ी क्लियर है कि यस स्टार की एनर्जी यानी कि आपके साथ जो आपके पार्टनर है आपके साथ बहुत ही पॉपुलर होना चाहते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना चाहते हैं, रिलेशनशिप की बॉन्डिंग बनाना चाहते हैं, रिलेशनशिप में जो है ना ये आगे बढ़ना चाहते हैं। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो प्यार है, जो मोहब्बत है, है ना, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है ना आ, है। आपके पार्टनर ने आपको बहुत प्यार दिया है, बहुत ज़्यादा इमोशनल हुए हैं ये पर्सन, बहुत ज़्यादा इमोशनल चीज़ें की हैं इस पर्सन ने, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ऐसी ये जो पर्सन है ना आपके साथ जो है आना चाहते हैं, आपके साथ बात करना चाहते हैं, रिलेशनशिप को जो है ना डील करना चाहते हैं ये पर्सन, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर टेन ऑफ स्वॉर्ड्स के एनर्जी में है, यानी कि आपके पार्टनर आपके कॉल का, मैसेज का वेट कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इनको वो जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो ख़त्म होती हुई दिख रही है। ऐसा लगता है कि जैसे कि आप इनके तरफ नहीं आओगे, पहले तो आप इनके तरफ आओगे नहीं, है ना, और अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग्स इनको बताओगे नहीं, क्योंकि बताने का कोई फ़ायदा नहीं है। ये पर्सन काफ़ी वेट कर रहे हैं, ऐसा लगता है कि जैसे कि डार्क एनर्जी में है, काफ़ी घायल है और आपका कांटेक्ट ना करना और इस पर्सन को घायल कर रहा है। बहुत बहुत ज़्यादा पेन मुझे नज़र आ रही है इस पर्सन के अंदर, बहुत पेन है ना। ये एनर्जी मुझे फील हो रही है कि यस ये पर्सन बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है, बहुत बहुत पेन में दिख रहे हैं आपके पार्टनर, ठीक है।
सो चलिए देखते हैं कि आप क्या सोच रहे हो या आप क्या फील कर रहे हो अपने पार्टनर के लिए। उसके बाद फ्यूचर देखते हैं इस रिलेशनशिप का कि क्या होगा। सो, सबसे पहले देखते हैं आपके पार्टनर के लिए आप क्या फील कर रहे हो, मेरे व्यूवर्स क्या फील कर रहे थे आज सुबह सुबह अपने पार्टनर के लिए। एम्परर की एनर्जी है, Ace of Wands, the Fool, Page of Pentacles, Two of Pentacles. So bottom of the deck, Queen of Swords का कार्ड। ओके, सो देखिए यहाँ की एनर्जी क्या बताती है। यहाँ की एनर्जी मुझे काफ़ी क्लियर वे में बता रही है कि देखिए आपकी फीलिंग्स है ना, आपकी फीलिंग्स, आपके इमोशंस, आपने अपने आप को कुछ इस तरीके से बना लिया है। अगर बॉटम ऑफ द डेक की बात करें तो यहाँ पे थ्री कार्ड्स अगर हम देखें तो ये देखो आपने कुछ इस तरीके से अपने आप को बदल लिया है। आपको एकदम से स्ट्रांग, प्रैक्टिकल, इमोशनल जो है ना आपने अपना पार्ट जो है ना यहाँ पे हाइड कर दिया कि नहीं मुझे इमोशनल तो बिल्कुल भी नहीं होना है, मुझे इमोशनल क्यों होना है, मैं इमोशनल क्यों हूँ। तो यहाँ पे ये दिख रहा है कि नहीं आपको इमोशनल होना ही नहीं है। आपने तय कर लिया है कि मुझे इमोशनल नहीं होना है, मुझे प्रैक्टिकल रहना है, अपने आप में ईगो दिखाना है, एटीट्यूड दिखाना है, मुझे गिड़गिड़ा के प्यार नहीं चाहिए। आपने ये फील किया हुआ है कि नहीं, <clears throat> है ना। यहाँ पे देख लिया है आपने कि नहीं आपको जो है ना बहुत अच्छे तरीके से जो है ना डील करना है अपने आप को, अपने पार्टनर को, है ना, फीलिंग्स को, बहुत कुछ चीज़ें जो है ना आपने डील करनी है। ऐसा आपकी फीलिंग्स हैं कि हाँ मुझे जो है ना अपना पार्टनर चाहिए तो मुझे ये करना पड़ेगा, मुझे वो करना पड़ेगा। आपने अपने आप में बदलाव लाना स्टार्ट कर दिया है। आप जानते हो कि थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है और कोई कन्फ्यूज़न है जिसकी वजह से आप दोनों के रिश्ते में कोई क्लैरिटी नहीं आई है, या इनकी इनके पेरेंट्स जो है ना नहीं चाहते हैं कि आप दोनों की शादी हो। कास्ट इश्यूज़ हो सकते हैं या रिलीजन अलग हो सकता है, ऐसा मुझे फील हो रहा है। यस, बातें काफ़ी छुपी हुई हैं, बातें काफ़ी छुप छुप के चल रही हैं और इसकी वजह से आपको परेशानी हो रही है। आपने अपने आप को बदल लिया है जो कि बहुत अच्छा किया है। देखो आप भी अभी फ़िलहाल क्या करें क्या ना करें, मूव ऑन करें क्या करें, कन्फ्यूज़न में आप भी हो, आप भी दिख रहे हो कि कन्फ्यूज़न में हो और आप भी इस पर्सन का ही वेट कर रहे हो, इस पर्सन के साथ ही जो है ना आपको आना है या इस पर्सन के साथ ही जो है ना आपको बातें करनी है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, ये जो पर्सन है ना आपके आपके तरफ जो है ना आना चाहते हैं, आपके तरफ बात करना चाहते हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर आपको लेकर के एक बहुत ही पॉजिटिव सा रिस्पॉन्स जो है ना ये पर्सन चाहते हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर आपके साथ एक बहुत ही पॉजिटिव सा रिस्पॉन्स जो है ना चाहते हैं और पॉजिटिव सा जो एक रिश्ता है उसको निभाना चाहते हैं आपके पार्टनर। मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर आपको लेकर के एक बहुत ही प्योर सी एनर्जी में है, बहुत ही खूबसूरत सी एनर्जी में है। और मुझे ये भी दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर जो जगल कर रहे हैं ना, ये जगल बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है। सो जगलिंग यहाँ पे चल रही है, यहाँ की एनर्जी बताती है कि ये पर्सन जो है ना जगल करते हुए दिख रहे हैं, जगलिंग एनर्जी है, ठीक है। और देखिए आप अपने पार्टनर को लेकर के ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप जो है ना काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से जगल कर रहे हो, समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करना है क्या नहीं करना है, कैसे करना है। लाइफ थोड़ी सी जो होती है ना कि समझ में नहीं आती है, डिस्टर्बेंस चलती है, सो वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही है। मुझे यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स यानी कि पेंटिकल्स की एनर्जी जो कि बताती है कि हाँ आपका और आपके पार्टनर के बीच का जो भी रिलेशन है, जितना भी रिलेशन है, है ना, एक तरीके से स्टेबल रिलेशन है, ठीक है। स्टेबिलिटी चाहिए यहाँ पे। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप स्टेबल होना चाहते हो, आप इस पर्सन को मौका देना तो चाहते हो, लेकिन आपको स्टेबल रिलेशनशिप या कमिटमेंट आपको चाहिए, तभी जाके जो है ना यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। सो यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक बहुत ही प्यारा फ्यूचर दिख रहा है मुझे, बहुत ही प्यारी सी एनर्जी दिख रही है मुझे। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है एम्परर की एनर्जी, यस आपके पार्टनर को जो है प्यार है, इमोशनल अटैचमेंट है आपसे। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि है ना आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो प्यार है, जो इमोशंस है, जो फीलिंग्स है ना, एक बहुत ही प्यारी सी खूबसूरत सी एनर्जी है, बहुत ही प्यारी सी खूबसूरत सी जो है ना एनर्जी फील होती हुई दिख रही है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक बहुत ही मतलब एक न्यू बिगनिंग होना ज़रूरी है, ठीक है। तो न्यू बिगनिंग वाली एनर्जी फील हो रही है मुझे। मुझे दिख रहा है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक न्यू बिगनिंग होना ज़रूरी है और न्यू बिगनिंग होगी। आपके पार्टनर जो है आपको ऑफ़र देना चाहते हैं तो ठीक है, आप उस ऑफ़र के बारे में सोचोगे। आपने सोचा है कि ठीक है मैं उस ऑफ़र के बारे में सोचूंगी, लेकिन मैं इतना जल्दी जो है ना आ, कोई एक्शन या कोई डिसीज़न नहीं लेने वाली या नहीं लेने वाला, ठीक। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि यस the fool की एनर्जी है, यानी कि आपको भी पता है कि आपको भी पता है कि इस रिलेशनशिप को अब भगवान ही बचा सकता है, ईश्वर ही बचा सकता है। सो यस, जो भी ऑफ़र मिलने वाला है उसको लेकर के आप एक्साइटेड तो हो, या फिर कहें तो एक एक्साइटमेंट मुझे नज़र आ रही है आपके अंदर, लेकिन आप अपने आप को थाम के बैठे हो कि भाई मुझे पहले ऑफ़र मिल जाए, उसके बाद मैं देखती हूँ क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे करना है, कैसे नहीं करना है, ठीक है। तो मुझे दिख रहा है कि एक्साइटमेंट को जो है ना आप कंट्रोल कर रहे हो, और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि यस, मन तो आपका भी है अपने पार्टनर के साथ लाइफ को जीने का, अपने पार्टनर के साथ आगे बढ़ने का, ठीक है। सो यस, आपका भी मन बहुत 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 ज़्यादा है, ठीक है। सो चलिए देखते हैं और कुछ कार्ड्स, प्लीज़ मुझे गाइड करें यूनिवर्स, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के साथ इनका फ्यूचर क्या होगा, इस रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या होने वाला है, गाइड करें। फ्यूचर क्या होगा इस रिलेशनशिप का। Five of wands, magician, queen of cups, nine of wands, four of cups. Okay, so bottom of the deck है two of swords, high priestess and five of swords, four of swords भी है। देखो भाई, शादी के मैटर को लेकर के काफ़ी सोच विचार किया जाएगा। देख रहे हो ना यहाँ पे शादी के मैटर को लेकर के काफ़ी सोच विचार किया जाएगा, काफ़ी कुछ चीज़ें होंगी आप दोनों के बीच में इस रिलेशनशिप में आगे काफ़ी कुछ चीज़ें होने वाली हैं। मेनली शादी को लेकर के काफ़ी सोच विचार किया जाएगा आपके पार्टनर के द्वारा। आपके पार्टनर तो रात में सो भी नहीं पाएंगे, इतना स्ट्रेस में होंगे ये पर्सन की नींद भी नहीं आ पाएगी इनको, नींद चैन सब उड़ता हुआ मुझे नज़र आ रहा है आपके पार्टनर का। मुझे ये भी दिख रहा है जैसे आपके पार्टनर थोड़ा कन्फ्यूज़न में रहेंगे। मैंने पहले भी कहा कि थर्ड पार्टी है और थर्ड पार्टी के इन्फ्लुएंस की वजह से आपके पार्टनर डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन का फिर वही होगा, है ना, कोई थर्ड पार्टी रहेगी, इनको मैनिपुलेट करेगी ये थर्ड पार्टी आगे भी, और ये पर्सन अगेन क्रॉस रोड पे खड़े हो जाएंगे। क्रॉस रोड पे खड़े होने के बाद इनको समझ में नहीं आएगा। ये पर्सन आपके लिए स्टैंड लेंगे, ठीक है, आपके लिए स्टैंड लेंगे, लेकिन क्रॉस रोड पे खड़े हो जाएंगे। ये पर्सन को समझ में बिल्कुल भी नहीं आएगा कि ये पर्सन क्या करे, क्या डिसीजन ले, क्या नहीं ले, कैसे करे। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि ये पर्सन नहीं कर पाएंगे। ये पर्सन बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में, बहुत पेन में आकर के अपने आप को मेंटेन करना, अपने माइंड को कंट्रोल करना, होता है ना कि माइंड को कंट्रोल करके इंसान चलता है। सो यस, आपके पार्टनर के अंदर वो चीज़ें जो है ना मुझे नज़र आ रही हैं।
मुझे दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर को एक जो कन्फ्यूज़न है या एक जो क्लैरिटी नहीं है, है ना, तो वो क्लैरिटी जो है ना आती हुई दिखाई दे रही है। और ये पर्सन जो है ना, ओके, सो मुझे यहाँ पे एक क्लैरिटी जो है ना आपके लिए आपके पार्टनर के लाइफ में आती हुई दिख रही है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि यस यस लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो है ना यहाँ पे क्लैरिटी के साथ होनी चाहिए। लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो है ना यहाँ पे एकदम से क्लियर होना चाहिए। सो यस, ये जो पर्सन है ना यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन में रहेंगे, थोड़ी सी प्रॉब्लम में रहेंगे। यहाँ पे दिख रहा है फाइव ऑफ वॉन्ड्स, लड़ाई झगड़े, बहुत सारी कुछ चीज़ें है ना होती हुई दिख रही हैं। ऐसा लगता है जैसे कि आप दोनों के बीच में आगे जा कर के फैमिली के बीच में कुछ आर्गूमेंट्स हो सकते हैं, फैमिली को लेकर के थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, अफसोस भी होगा। कहीं ना कहीं देखिए फैमिली इश्यूज़ क्रिएट करेगी, क्योंकि शादी की मेन बात है ना, शादी को लेकर के या इस रिलेशनशिप को कंटिन्यू करने को लेकर के जो बातें हैं उस बीच में बहसबाजी काफ़ी हो सकती है। देख रहे हैं फाइव ऑफ वॉन्ड्स एकदम से अगेंस्ट, एक दूसरे के अगेंस्ट, और एकदम आपके पार्टनर अकेले खड़े हैं यहाँ पे। ये पार्टनर कोई ना कोई चक्कर ज़रूर चलाएंगे, यानी कि अपना माइंड लगाएंगे जिससे आपका और इनका रिलेशन स्टेबल हो जाए, आपका और इनका रिलेशन काफ़ी स्टेबल हो जाए, आप दोनों एक दूसरे के साथ काफ़ी कंफर्टेबल हो जाओ, एक दूसरे के साथ जो प्यार है, जो मोहब्बत है, है ना, उसको कंटिन्यू कर पाओ। सो यस, आपके पार्टनर थोड़ा सा जो है ना आपके तरफ आते हुए दिख रहे हैं और आपके लिए स्टैंड लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि इनकी फैमिली इनको सपोर्ट नहीं करने वाली है, ठीक है, इनकी फैमिली इनको सपोर्ट नहीं करने वाली है, फिर भी ये पर्सन स्टैंड लेके खड़े रहेंगे कि चलो ठीक है, कोई बात नहीं। स्पेशली इनकी मदर इनको सपोर्ट नहीं करेंगे, मुझे जहाँ तक लग रहा है, और इसीलिए ये पर्सन को अफसोस भी रहेगा कि हाँ मेरी मदर मेरे साथ नहीं है, है ना। तो कहीं ना कहीं एक जो होता है ना कि स्टैंड ले रहे हैं आपके लिए, स्टैंड लेंगे आपके लिए, आपको सही प्रूफ करेंगे ये पर्सन, आपके पक्ष में ये पर्सन बातें करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। फ्यूचर में मुझे ये सारी चीज़ें होती हुई काफ़ी क्लियरली दिखाई दे रही हैं। फ्यूचर में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में होती हुई काफ़ी क्लियर वे में दिखाई दे रही हैं, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे आपके कार्ड्स के अकॉर्डिंग, ठीक। तो चलिए आज मैं बातें करने वाली हूँ आज की इस रीडिंग के बाद एक रिंग के बारे में, जो कि रिंग मैंने आपको कल भी दिखाई थी, जहाँ तक आपको याद हो तो मैंने आपको ये रिंग दिखाई थी, ठीक है। देखो ये रिंग, ये जो रिंग है ये सिल्वर में बनी होती है, फुल कोटेड रिंग होती है, ये सिल्वर में बनी होती है। और इस रिंग की खासियत क्या है? इस रिंग की खासियत ये है कि आप अपने अकॉर्डिंग अपनी प्रॉब्लम के लिए इस रिंग को बनवा सकते हैं।
स्टोन चेंज हो सकता है, स्टोन से खैर कोई मतलब नहीं है, स्टोन चेंज हो सकता है। और इसके बाद इसमें जो जो चीज़ें डाली गई हैं, जैसे कि आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपका पार्टनर सेपरेट हो गया है, आपसे बात नहीं कर रहा है बिल्कुल भी, आपको देखना नहीं चाहता है, उसके ऊपर ब्लैक मैजिक कर दिया गया है, ठीक है। आपको लगता है कि आप आपसे दूर करने के लिए इस पर्सन का माइंड मैनिपुलेट किया गया है, चाहे इनकी फैमिली हो चाहे कोई हो, इनका माइंड मैनिपुलेट कर दिया गया है, या कहें तो आ, बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग आप दोनों के बीच में हुई है, ठीक। तो उस चीज़ को ये जो रिंग है ये ठीक करता है, ठीक। साथ ही साथ आपका आपके ऊपर ब्लैक मैजिक हुआ है तो ख़त्म करता है। अगर आप इस रिंग को अपने पार्टनर को पहनाते हो या उनके फ़ोटो के ऊपर सिर्फ रख देते हो, ये उनकी फ़ोटो मान के चलो कि ये कार्ड है, ठीक है, ये फ़ोटो है और इस फ़ोटो के ऊपर आपने इस रिंग को रख दिया, तो जो जो इस पर्सन के ऊपर ब्लैक मैजिक होगा वो भी जो है ना ये पर्सन के ऊपर ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। इस पर्सन को एक अजीब सी फीलिंग्स आने लगेंगी जब आप इस रिंग को रखेंगे तो, ठीक। तो ये रिंग इतनी इफ़ेक्टिव है कि अगर आप अपने पार्टनर को नहीं पहना सकते हो, सिर्फ आप उनके फ़ोटो पे रख दो तो भी उनके ऊपर वो प्रभाव ये रिंग का रहेगा, ठीक है। ये आप नहीं पहन सकते हो तो आप अपनी फ़ोटो के ऊपर रख दो, है ना। अगर आप अपने क्लाइंट को, अपने ग्राहक को, या कहें तो बिजनेस से रिलेटेड प्रॉब्लम से परेशान हो तो भी ये जो रिंग है ना वो आपको काफ़ी इफ़ेक्ट देगी, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगी ये रिंग, ठीक है। ये जो रिंग है काफ़ी पॉजिटिव होती है, काफ़ी बीमारियों के लिए भी होती है। साथ ही साथ ये आपको ब्लैक मैजिक से रक्षा करता है। नज़र गुज़र लगती है ना, नज़र नज़र लग जाना, नज़र का मतलब एक फेर होता है ना, तो वो चीज़ें जो है ना उससे जो है ये जो रिंग है वो प्रोटेक्ट करती है आपको, बहुत अच्छा प्रोटेक्शन देती है ये रिंग, मतलब कि हिफाजत जान इसको रिंग को बोलते हैं, ठीक है। हिफाजत जान यानी कि आपको कुछ भी नहीं होगा, कोई ब्लैक मैजिक बड़ा से बड़ा तांत्रिक कर ले कुछ भी नहीं होगा ये ब्लैक मैजिक का असर इसके ऊपर, ठीक है। तो एक minute, just a minute, <laughs> okay so कभी कभी कॉल्स आते रहते हैं। <laughs> सो, ये जो रिंग है काफ़ी इफ़ेक्टिव है, काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अगर आप चाहते हैं ना ये रिंग लेना है ना, ज़रूर लीजिए इस रिंग को, क्योंकि ये जो रिंग है आपको इतना ज़्यादा फ़ायदा देगी कि आप खुद कहेंगे कि मेरे घर वालों को भी दे दो। <laughs> मतलब जिसको जिसको पहनाना चाहते हो इस ये रिंग को पहना सकते हो, इसके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आते हैं, ठीक है। सो अगर आप लेना चाहते हैं ज़रूर लीजिए। ये रिंग थोड़ी सी जो है कॉस्टली नहीं है, बट कुछ लोग होते हैं जिनको कॉस्टली लगती है, लेकिन एक रिंग जो आपके पूरी लाइफ काम करेगी उतना तो इन्वेस्ट आप कर सकते हैं। कोई पचास हज़ार की तो रिंग है नहीं, बीस हज़ार की तो रिंग है नहीं, है ना, पंद्रह हज़ार की भी तो रिंग नहीं है। तो इसके लिए जो है ना आप ज़रूर इसके लिए ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। ये जो रिंग है आपको इंडिया में लेना चाहते हैं तो भी और आउट ऑफ कंट्री के हैं तो भी अगर आप ये रिंग लेना चाहते हो तो ले सकते हैं। आपका माइंड स्ट्रेस में रहता है तो भी ये वर्क करेगा, ठीक है। इसको पहनने के बाद आपको काफ़ी रिलीफ फील होगा, काफ़ी ज़्यादा टेंशन फ्री रहोगे, ठीक है। तो ये जो रिंग है अगर आप लेना चाहते हैं तो ज़रूर लीजिए, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके, ठीक। मिलते हैं फिर आपसे दूसरी रीडिंग में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye and take care.